हेलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है मेरी यूटूब चैनल इस्टेडी विश्त बिसाल सिंग में जैसा कि मैंने पिछला वीडियो डाला था हिंदी प्रस्ण पत्र के लिए जो बहुत विटलपी से कुछ इंपर्टेंट प्रस्ण थे तो उसी तरह मैंने क्लाश 10 के गडित प्रस्ण पत्र से कुछ इंपर्टेंट प्रस्ण निकाल लें आपके लिए तो यहां पर आप सभी को पूरे खंड का मिलेगा कुछ चन आपको तो बहुत ही इजी पेपर मैंने बताया बनाया यह और जो मैंने पिछला वीडियो डाला था जो यूपी बोड ने जारी किया था मॉडल पेपर उसका सॉल्व मैंने कर दिया है तो इस वीडियो को पूरा होगा एक्जाम की तैयारी के लिए तो आई इस वीडियो को शुरू करते हैं तो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मैं ऐसा ही वीडियो लेकर हमें साहिब के सामने हाजीर हूंगा तो यह रहे खंड को का पहला पच्चास एक स्क्वाइर माइनस और ठानवे वाई स्क्वाइर अपान टेंट एक्स माइनस चौदव आई को सरल कीजिए एक एक नंबर का यह प्रस्ण है आपके लिए काफी महत पूर रखेगा एक्जाम में जो एक एक नंबर सॉल प्रस्ण आप करेंगे तो इससे क्या ह अपका मनोबल बढ़ेगा तो यह आप प्रस्ण को आप प्रैक्टिस कर लेंगे और दूसरा प्रस्ण तीरकोड मीतिस है साइन बीस अंस अपान का सत्तर अंस कमान होगा उसके बाद आता है तीसरा प्रस्ण तीसरा प्रस्ण है होगा कि एक से दस तक की धनात्मक विसम संख अच्छाओं का समांतर माद्द होगा उसके बाद आता है कि चौता प्रस्ण चेत्र में यह भी ब्रीत का ब्यास से तथा ओ ब्रीत का केंद्र है यदि कोड़ C O B वरावर पचास तो कोड़ C A B कमान होगा C A B का यहां का कोड़ का कमान पूछ रहा है यहां का कोड़ का कमान पूछ रहा है तो यहां पर पचास संद दिया यहां का कोड़ कमान पूछा एक नमबर का यह प्रस्ण है आपके लिए और पांचमा प्रस्ण यह है कि आपके लिए यदि X प्लस उन पने X ब्रावर सेवन तो X स्क्वाइर प्लस उन पने X स्क्वाइ यह रहा खंड खो आपके लिए खंड खो में यह दो दो नंबर का प्रस्ण है आपके लिए यदि दिवखा समिक्रण कमान ग्याद कीजिए उसके बाद आएगा यदि साइन टीटा 3 अपन 5 हो तो 10 टीटा कमान ग्याद कीजिए यदि तिसरा प्रस्ण है कि यदि 27, 23, x-4, x-4, 15, 3 और 7 का समांतर माद 15 हो तो x कमान ग्याद कीजिए और ये राप खंडगो का ये प्रस्ण इसमें भी तीन प्रस्ण आपको मिलेंगे खंडगो में और खंडगो का ये प्रस्ण है कि रेखा 3x plus 4 y is equal to 12 और द्वारा अच्छों पर कटे अंतर खंडों की मापे ग्याद करो दूसरा प्रस्ण है कि सीद कीजिए कि ब्रीत की जीवा के मद बींद को केंदर से मिलने वाली रेखा जीवा पर लंबो होती है यह बहुत इंपोर्टेंट आपके एक्जाम में प्रस्ण लखेंगे क्योंकि आपके जो क्लास में टेस्ट होता काफी इसी तरह प्रस्ण आपको छोटे-छोटे प्रस्ण मिलते हैं एकजाम में भी इसे रिलेटु प्रस्ण ब्रास्ण मिल सकते हैं, तो हम कैंगे, आप इसे हल कर लेगे, और तिरसा प्रसण हे है कि, Motor 13 पाई अपर अपन 3 का मान ज्याद करो, अब आते हैं अंगले प्रस्ट की रोखों, अगला प्रस्निय है कि आपका खंड गो मिलेगा खंड गो में भी आपका तीन प्रस्न है हमने दी है आपके लिए पहला प्रस्निय है कि रेखा 3x माइनस यह माइनस है आप ध्यान देखेंगे 4y पलस 8 इसकोल टू 0 पर लंब रेखा की परवड़ता ग्याद करो उसके बाद आएगा कि दूसरा प्रस्निय है में तो 2 10 15 अपान वन उपान 1 पलस 10 स्क्वार 15 अपान ग्याद करो तीसरा प्रस्निय है में आपका एक संकुक की उचाई तथा आधार का ब्यास करम सा 12 सेंटीमीटर एवं 18 सेंटीमीटर है तो इसकी तीर्यक उचाई ग्याद किजिए अब आते हैं खंड अंगपे खंड अंगपे पहला प्रस्निय सीथ करने वाला तीरकोड मीती से कॉस 4A बरावर 1 माइनस 8 साइन स्क्वार ए प्लस 8 साइन क्वार 4A अब उसके बाद आएगा दूसरा प्रस्न आपके लिए इसमें केवल दो ही प्रस्न है आपके लिए पांच-पांच नंबर के रहेंगे आपके लिए प्रस्न यह दि मूल बिंदू से उस रेखा पर जो अच्छों से ए और बी पर अंता खंड काटती है तो डाले गए लम की लंबाई आई पी है तो सीद कीजिए ओन पांट पी स्क्वाइर इसकोर डूण पांट अपांट बी स्क्वाइर तो यह रहा खंड अंगा के लिए और अब आते हैं में अगले खंड की तरब खंड चो थे खंड चो में भी आपका तीन प्रस्न दीएं पांच पास नंबर के यह हैं तो पहला प्रस्ण पर आते हैं, पहला प्रस्ण यह लिखा है कि सिद कीजे कि किसी बृत में केंद्रों से बराबर दूरी पर इस जीवा आपस में बराबर होती हैं, यह पर मैं ऐसे हैं आपका, और आप आते हैं दूसरे प्रस्ण पर यदि तो प्रस्ण आपका काफी लंबा है, लेकिन बहुत ही असान प्रस्ण है आपके लिए, तीसरा प्रस्ण है कि 36 तल पर इस्तित बिंद्ध, वो से उसी तल पर कटे एक उर्दवार्दर मिनार के सीर्स का, उन्यन कूड 15 अंस है, तो मिनार की और 80 मीटर चलने पर उन्यन कूड 30 अंस हो जाता है, तो मिनार की उचाई ग्याद करो उसके बाद सबसे लास्ट खंड आपके लिए, यह है कि इसमें भी यह 6-6 नंबर प्रस्ण है आपके लिए, 6 नंबर का एक कूश्चन है, आपको दोनों कूश्चन आपको करने हैं इसमें, पहला प्रस्ण इसमें आपको सरल करना है, आपको सरल करना है, और दूसरा है, यह है कि रचना से आपके लिए, एक चक्रित चत्रुपूज, A, B, C, D की रचना कीजिए, जिसमें, AB कमान 4 cm BC कमान 5 cm CA कमान 6 cm तथा CD कमान 4 cm है तो H रत रुफुज का आपको करना है तो यह रहे Class 10 के लिए बहुत important प्रस्णा आपके लिए अगर मेरा वीडियो अच्छा लेगा तो लाइक जरू करने हैं अपने दोस्तों के भी साथ सेयर करें क्योंकि उनकों भी वीडियो यह मिले और इसे आप हल करेंगे तो अच्छा ही रहेगा और आपके लिए एक्जाम के लिए बेटर रहेगा तो थाइंक यू वाचिंग माई वीडियो प्लीज सस्क्राइम मैं चैनल स्टेडी विशाल सिंग जय हिंद फंदे मात्राम